Hello my sweeties, welcome to my channel Priya's beauty zone. कैसे हो आप सब? आज मैं आपके लिए एक और शॉपिंग हॉल वीडियो लेकर आई हूँ और इसमें हम करेंगे बातचीत, चिट चैट। मैंने कुछ सामान लिया था nykaa से, बहुत ही अफोर्डेबल मॉइस्चराइजर्स और फेस क्रीम्स वगैरह अलग अलग रीजंस की वजह से, और कुछ मेकअप का सामान मैंने ऑर्डर किया था फ्लिपकार्ट से, और वही सब सामान है मेरा आज के इस बॉक्स में जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जल्दी से। और इसमें से बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिनके मैं रिव्यू वीडियोस भी बनाऊंगी, तो आप कौन से प्रोडक्ट का रिव्यू वीडियो देखना चाहते हो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताना। ओके, मैंने अपनी तरफ से काफ़ी अफोर्डेबल प्रोडक्ट्स खरीदे हैं because आपको पता है कि जब मैं मेकअप लुक्स बनाती हूँ तो मेरी कोशिश यही होती है कि मैं अफोर्डेबल प्रोडक्ट्स को यूज़ करूँ। बाय the way, आपको मेरी ये लुक अच्छी लग रही है, आपको मेरी इयररिंग्स अच्छे लग रहे हैं, लिपस्टिक अच्छी लग रही है, टॉप अच्छी लग रही है, जो भी अच्छा लग रहा है पूछ लो, सारी डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दूंगी। वैसे बता देती हूँ, ये मैंने ग्रीन कलर की बेल फ्रिल्स वाली टॉप ली है मिंत्रा से। एंड ये मेकअप लुक तो ऑलरेडी मेरे चैनल पर आ चुका है। छठ पूजा का मेकअप लुक क्रिएट किया था मैंने विद मरून साड़ी, तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो मैं उसे टैग कर दूंगी, ज़रूर चेक करना। और हाँ, आपने मेरा दिवाली व्लॉग देखा था मेरे दूसरे व्लॉग चैनल पर इंडियन MBBS, नहीं देखा उसे भी नीचे टैग करूंगी। और मेरा दशहरा व्लॉग देखा <laughs> I know Dussehra vlog Diwali के बाद आया था, एडिटिंग करने में थोड़ी लेट हो गई ना, इसलिए थोड़ा सा गैप हो गया था, दिवाली की छुट्टियां मना रही थी आराम से। तो दशहरा व्लॉग भी जरूर देखना, मिस नहीं करना। ओके, अभी मैं उस चैनल की प्रमोशन और लंबी नहीं करती हूँ इस चैनल पर, हम ये वाला वीडियो शुरू करते हैं। तो ये वाले इयररिंग्स अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो ये मैं ऑलरेडी आपको दिखा चुकी हूँ, मैंने इंस्टाग्राम स्टोर नीमा कलेक्शन से लिए थे, आप भी ले सकते हैं। Let's get started. तो इससे पहले कि मैं आपको फर्स्ट आइटम दिखाऊं, मेरा बहुत मन कर रहा है आपको ज़ोर से जफ्फी देने की, because आप लोग इतना प्यार भरी बातें लिखते हो ना कमेंट सेक्शन में कि मेरा सच में मन कई बार भर आता है। एक्चुअली मैं मोहित से जब शेयर करती हूँ ना आपके कमेंट्स, मैं बोलती हूँ यार ये लोग इतना प्यार करते हैं, ये ऐसे लिखते हैं, बाय गॉड कभी मिले भी नहीं है मुझे, but I really feel connected with you all my dear PBZ fam. So एक बड़ी वाली जफ्फी और एक लंबी वाली पुच्ची, thank you. चलो अब शुरू करते हैं। सबसे पहले हैं ये फॉल्स आईलैशेस जो मैंने फ्लिपकार्ट से ली हैं। 6 फॉल्स आईलैशेस का पेयर है अलग अलग, और सबके साथ आपको एक ग्लू मिल रही है, बहुत ही ज़्यादा सुपर अफोर्डेबल। इसकी सारी डिटेल्स आपको मेरे स्क्रीन पर नज़र आ जाएंगी, प्राइस वगैरह, और इनके बाइंग लिंक्स अगर मैं दे पाई तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। फ्लिपकार्ट वाले I don't think मैं दे पाऊंगी because मेरी उनके साथ कोई एफिलिएशन नहीं है, इवन nykaa के साथ भी एफिलिएशन नहीं है। I am so sorry. तो मैं आपको प्रोडक्ट नेम्स अच्छे से लिख दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ताकि आप उसे कॉपी पेस्ट करके फ्लिपकार्ट या nykaa पे उस प्रोडक्ट को सर्च कर सको। प्लीज़ एडजस्ट कर लेना ना, क्या करूँ अब इनके साथ एफिलिएशन नहीं है मेरा, तो फिर मैं फ्लिपकार्ट और nykaa वाले वीडियोज़ ही ना बनाया करूँ क्या? अब शॉपिंग तो मैं वहाँ से भी करती हूँ ना। ओके, नेक्स्ट है मेबलिन कोलोसल बोल्ड का काजल तो आपने सुना है कितना फेमस है, करीना कपूर वाला। इनका आईलाइनर भी कुछ महीने पहले लॉन्च हुआ था, तो मैंने इस बार ये वाला आईलाइनर पिक किया है। देखते हैं कि ये काजल की तरह ही पिगमेंटेड है या नहीं। इसके ऊपर तो 249 MRP लिखा है, लेकिन आपको स्क्रीन पर नजर आ जाएगा कि मैंने किस रेट पे लिया है। और मैंने ये सारी शॉपिंग दिवाली सेल में ही करी थी। I think Diwali post Diwali sale भी अभी चल रही है कहीं कहीं पर, so don't miss to check it out. Next मैंने पिक किया है स्विस ब्यूटी का ये makeup fixer, natural makeup fixer with aloe vera and vitamin E। बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है। तो मेरे पास ग्लैम 21 का मेकअप फिक्सर है जो सुपर अफोर्डेबल है, ब्लू हेवन का है और अफोर्डेबल रेंज में मैंने स्विस ब्यूटी का ये मेकअप फिक्सर भी ऐड किया है। ये मैंने फ्लिपकार्ट से लिया है। नेक्स्ट मैंने फ्लिपकार्ट से लिया है वेट एंड वाइल्ड का फोटो फोकस फेस प्राइमर। बहुत टाइम से I was having my eyes on this one because ये आपको काफी डूई फिनिश देता है। तो अगर आप ग्लॉसी, ग्लोई और डूई मेकअप करना चाहते हो ना, तो इस तरह का प्राइमर आपके लिए काफी अच्छा रहता है। बहुत से यूट्यूबर्स इसको यूज भी करते हैं, कभी मुझे ध्यान ही नहीं रहा लेना। इस बार मुझे ये फ्लिपकार्ट की सेल पे दिखा तो मैंने इसे फट से पिक कर लिया। अभी तक यूज नहीं किया है, जल्दी ही यूज करूँ। इसके बाद मैंने 3 आई शेडो पैलेट्स फ्लिपकार्ट से उठाए हैं, super duper affordable and I am very happy. उनमें से एक तो मैं यूज़ करके देख चुकी हूँ, जो आपने छठ पूजा वाले मेकअप में अगर देखा है तो मैंने यही यूज़ किया था। And this is Swiss Beauty का आई शेडो पैलेट। बहुत प्रिटी शेड्स हैं इसमें। This is the ultimate shadow palette and my shade number is 04। आपको मैं ओपन करके दिखाती हूँ। ये देखो, इसके अंदर 9 डिफरेंट शेड्स हैं और बहुत ही प्यारे शेड्स हैं। इसके अंदर आपको सारे ट्रांजिशन कलर्स भी मिल जाते हैं, brown, rust brown, burnt orange, rust colour, light brown colour, dark brown, और सेंटर में आपको एक शिमरी कॉपरिश गोल्डन शेड मिल रहा है। और ये आपको आई बेस को सेट करने के लिए या एज आईब्रो को हाईलाइट करने के लिए ये वाला शेड यूज कर सकते हो। तो ऑल इन वन पैलेट है। मुझे इस तरह के पैलेट ज़्यादा पसंद आते हैं बजाय कि मैं एक ह्यूज पैलेट खरीद लूँ जिसके अंदर 50-100 डिफरेंट शेड्स हों और आपको ये भी ना पता रहे कौन सा यूज़ करूँ कौन सा नहीं, और उसको रखना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। उसको आप ट्रैवल फ्रेंडली तो वो होते नहीं है, इतना बड़ा पैक लेकर ट्रैवल करोगे तो टूट भी जाता है। इस तरह के छोटे पैक्स काफ़ी ट्रैवल फ्रेंडली भी होते हैं और मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। आपको डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी मिल जाती है। ये मैं ऑलरेडी इस मेकअप लुक में यूज़ कर चुकी हूँ। हाईली पिगमेंटेड कलर्स हैं स्विस ब्यूटी के और इतना अफोर्डेबल पैलेट है। डिटेल्स दिख रही है ना आपको स्क्रीन पर, कितना ज़्यादा अफोर्डेबल है। तो अगर आप बाय करना चाहते हो तो फ्लिपकार्ट पे ज़रूर चेक करना, अभी भी सेल चल रही हो। इसी का मैंने एक और शेड उठाया है, वो 04 था और ये है 03। इसके शेड्स भी मैं आपको दिखाती हूँ, बहुत प्रिटी शेड्स हैं। हालांकि मैंने इसको अभी यूज़ नहीं किया है, बट मैंने फिंगर से इनकी पिगमेंटेशन चेक कर ली है। ये देखो, सुपर गॉर्जियस पैलेट। इसको शिमरी कलर्स पसंद है ना, शिमरी आई मेकअप मुझे पसंद है क्योंकि फेस्टिविटीज में आप थोड़ा सा शिमर तो ऐड करते ही हो, तो ये वाला पैलेट बहुत बढ़िया है। You can see those finger swipes इसके ऊपर नजर आ रहे हैं ना, मैं ऑलरेडी इसकी पिगमेंटेशन चेक कर चुकी हूँ। इसमें भी आपको कुछ बहुत ही कॉमन शेड्स मिलते हैं जो कि ज़रूरी होते हैं आपके आई मेकअप के लिए। ब्राउन के, ऑरेंज के shades, golden and copper, all those shades.
हाईलाइटिंग भी कर सकते हो आप इसी पैलेट में से। And once again it is super affordable. तो ये तो दो स्विस ब्यूटी के अल्टीमेट शैडो पैलेट्स हो गए, बहुत पसंद आए मुझे। और मैंने एक और आई शेडो पैलेट पिक किया है हिलेरी रोडा का। अब people call it Hilary Rhoda, Hilary Rhoda, Hilary Rhoda, whatever it is, I call it Hilary Rhoda. तो हिलेरी रोडा का ये multiple colour eye shadow palette बहुत ही प्यारा है। इसमें 16 डिफरेंट आई शेडोज मिल रहे हैं आपको और the shade that I have picked up is 02। Again super duper affordable. Just see कितने प्यारे कलर्स हैं। I mean almost सारे ही कलर्स जो आपको अपनी साड़ीज या ड्रेस के साथ मैच करने के लिए चाहिए होते हैं ना, इसमें मिल जाएंगे। तो why go for such big palettes, right? And that too at such affordable price. मतलब मैंने तो फ्लिपकार्ट से इसीलिए पिक कर लिया, मैंने कहा हाय इतना सस्ता, हाय इतना सस्ता, ले लेती हूँ, ट्राई करते हैं। इसकी पिगमेंटेशन मैंने अभी चेक नहीं करी, ये एकदम ब्रांड न्यू कलर्स है, इसको मैंने हाथ भी नहीं लगाया। आप ही के साथ मैं थोड़ा सा चेक कर लेती हूँ इसको। This is the pigmentation of pink and then let's check blue, wow, and then let's check this green. तो आप देख सकते हो ना, इनकी पिगमेंटेशन भी अच्छी है, टैल्कम काइंड ऑफ स्मेल है इसमें और कोई बहुत ज़्यादा पाउडरी या चौकी भी नहीं है। हिलेरी रोडा का एक ऑलरेडी मल्टी कलर्ड पैलेट है जो मैं शुरू में यूज़ करती थी जब मैंने यूट्यूब चैनल शुरू किया था, उससे मैंने ढेरों लुक्स क्रिएट करी हैं। And believe me and trust me, आपको अफोर्डेबल रेंज में भी काफ़ी पिगमेंटेड पैलेट्स मिल जाते हैं अगर आप ढूंढने जाओ तो। ढूंढो तो सही, और हम हैं ना आपको ढूंढवाने के लिए। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप ब्रांडेड वाले नहीं यूज़ करें, ऑफकोर्स उनकी क्वालिटी पिगमेंटेशन बहुत अच्छी होती है डेफिनेटली, बट अगर आप मेरी तरह शौक रखते हैं बहुत सारा मेकअप इकट्ठा करने का, तो फिर इतने सारे महंगे महंगे क्यों लेने हैं? अफोर्डेबल अफोर्डेबल वाले लेकर अपनी कलेक्शन को बड़ा बना लो। इससे मुझे याद आया, आप लोग मेरी मेकअप कलेक्शन देखना चाहते हो ना? मैं सोच रही हूँ उसके बारे में बहुत ज़ोरों शोरों से, जोर लगा के, कमेंट्स में लिख के और जोर लगाओ ताकि मैं पक्का बना दूँ अपनी मेकअप कलेक्शन का वीडियो। <laughs> ओके, ये तो मैंने आपको दिखा दिया जो मैंने फ्लिपकार्ट से लिया है। अब मैंने कुछ मॉइस्चराइजर्स और डेली क्रीम्स पिक करी हैं nykaa से फॉर डिफरेंट रीजंस। आपको मैंने कहा था रीजंस लाइक कमेंट सेक्शन में लोग मुझसे पूछते हैं, दीदी मेरी ऑयली स्किन है, कोई अफोर्डेबल क्रीम बताइए, ड्राई स्किन है अफोर्डेबल क्रीम बताइए, कोई अच्छा मॉइस्चराइजर बताइए, मेरे फेस पे एक्ने है वगैरह वगैरह। तो आप सबकी उन शिकायतों को, आप सबकी उन क्वेरीज को और आप सबकी उन डाउट्स को क्लियर करने के लिए मैं बाय करती रहती हूँ चीज़ें। देखो दीदी को पैट ऑन the back दो, अच्छी है ना दीदी, अच्छा काम करती है ना। तो सबसे पहले मैंने पिक किया है निविया का एलो हाइड्रेशन मॉइस्चराइजर एंड ये ऑल बहुत अफोर्डेबल है। मैं आपको इसके ऊपर से MRP पढ़ के बता रही हूँ, पर जिस प्राइस पे मुझे मिला है वो आपको स्क्रीन पर नजर आ जाएगा। ये 115 रुपीज़ का है, बहुत ही अच्छा निविया का एलोवेरा वाला मॉइस्चराइजर। अब विंटर्स आ गई हैं तो आपको एक अच्छा मॉइस्चराइजर चाहिए जो कि आपकी स्किन को बढ़िया तरीके से हाइड्रेटेड रखे, और अगर आपकी ऑयली स्किन है तो उसे चिपचिपा ना बनाए। तो मैंने देखो इसको अभी ओपन भी नहीं किया है, इसे भी मैं जल्दी ही आने वाले वीडियोस में यूज़ करूँगी। नेक्स्ट मैंने पिक किया है निविया का soft vitamin E light moisturiser. This is fresh and soft skin, fast absorbing formula. इसको मैं इस मेकअप लुक में ऑलरेडी यूज़ कर चुकी हूँ, 2-3 बार मैंने इसे यूज़ किया है। काफ़ी लाइट फॉर्मूला है इसका, बहुत ही जल्दी आपकी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाता है एंड आपकी स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज भी करता है। Nivea is known for its moisturising qualities. ये 75 ml quantity है और इसकी बॉटल पे मेंशन्ड है प्राइस ₹110। ओके, नेक्स्ट मैंने पिक करी है हिमालय की ये skin cream, Himalaya natural glow Kesar face cream with phyto vitamin complex. ये बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है। इसके अंदर अल्फा अल्फा और सैफरॉन है। सैफरॉन यानी केसर, और अल्फा अल्फा क्या करता है मैं आपको जल्दी से बता देती हूँ। Alpha alpha is known to work on melanin synthesis. तो आपका जो मेलानिन है जिससे आपका कॉम्प्लेक्शन डार्क होता है, अगर मेलानिन ज़्यादा हो एंड कम हो, ज्ञान वाली बातें अभी नहीं करेंगे, ठीक है, तो उसको कंट्रोल करता है ये अल्फा अल्फा। और सैफरन जो है वो it is known to improve your skin tone and complexion. Himalaya as you know is a very well known brand जो कि काफ़ी हर्बल प्रोडक्ट्स बनाते हैं। तो इसका प्राइस है ओनली ₹48। तो इसके ऊपर मेंशन्ड है that you will see the results in 6 weeks. अगर आप इसको रेगुलरली 6 वीक्स तक यूज़ करते हो तो आपको आपके कॉम्प्लेक्शन में, एक स्किन में ग्लो नजर आएगा। So you can go ahead and try it, very affordable. Next मैंने पिक करा है लॉरियल पेरिस का ये skin perfect daily cream. This is for the age 30+ because I am 30+, लेकिन इसमें 20+ भी आती है, तो अगर आप 20s में हो तो you can go and try that one. This has anti fine lines and whitening cream, fights first signs of aging and gives you glow and fairness. It also has SPF 21 PA+++. तो इसमें SPF factor भी है, सन प्रोटेक्शन भी मिल जाएगा आपको, और साथ ही अगर आपकी 30+ एज है तो रिंकल्स और एजिंग लाइंस आना शुरू हो जाती हैं, स्माइल लाइंस बनना शुरू हो जाती हैं, तो उसके लिए भी अच्छा है। और it says advance skin whitening भी करता है, that I am not too sure of. The next one that I have picked up is Simple का ये मॉइस्चराइजर। ये ब्रांड मैंने nykaa पर ही देखा है अभी और कहीं नहीं देखा। तो अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है, बहुत ज़्यादा रैशेज आ जाते हैं जल्दी ही कुछ प्रोडक्ट्स यूज़ करते हुए, या आपको एक्ने की प्रॉब्लम है, तो आपको प्रोडक्ट्स लेने चाहिए जो नॉन कोमोडोजेनिक हो, यानी कि आपको कम से कम एलर्जी करने के चांसेस होते हैं उनमें। तो सिंपल ये sensitive skin experts specially brand इन्होंने फॉर्मुलेट किया हुआ है and it says it has hydrating light moisturiser, 12 hours moisturisation देता है आपको, लाइट है बहुत, और इसके अंदर नो आर्टिफिशियल परफ्यूम और colour, no harsh chemicals that can upset your skin, no alcohol, no parabens and no animal derived ingredients. तो ये सब इसके ऊपर मेंशन्ड है। 125 ml quantity मिल रही है आपको for the price of ₹385। तो ये आपको थोड़ा सा एक्सपेंसिव लग सकता है, but the quantity is very good and the price is kind of okay. I have heard कि सिंपल के प्रोडक्ट्स काफ़ी इफेक्टिव और अच्छे हैं, तो I thought of trying it. Dermatologically tested है, नॉन कॉमेडोजेनिक प्रोडक्ट है और साथ ही हाइपो एलर्जेनिक है, तो ये सेंसिटिव स्किन वालों के लिए बहुत बढ़िया है। You can definitely go ahead and try it. एक और ऑप्शन मैं आपको दे रही हूँ सेंसिटिव स्किन वालों के लिए, जो कि मैं अक्सर रिकमेंडेशन में बताती हूँ, इस बार मैंने पिक भी किया है।
सेटाफिल का ये मॉइस्चराइजिंग क्रीम, इसको जिस दिन से ये प्रोडक्ट्स मेरे पास आए हैं ना, मैं तब से इसे अप्लाई कर रही हूँ because I have a problem. Winters में मेरी लेग्स और आर्म्स पे ओवर ड्राइनेस हो जाती है, वाइट फ्लेकीनेस आ जाती है, तो मुझे कोई मेडिकेटेड क्रीम यूज़ करनी पड़ती है along with my regular body butter और मॉइस्चराइजर। तो Cetaphil is a moisturizing cream which is dermatologically tested, approved and even dermatologists recommended. Long lasting intense hydration for daily use, non-greasy, non-irritating, it will not clog your pores and it is hypoallergenic. All skin type को सूट करती है एंड इसका MRP है 389। मुझे जिस रेट पर मिली है वो आपको स्क्रीन पर नजर आ जाएगा, but this is really worth giving a try. अगर आप ढूंढ ढूंढ के थक चुके हो एक अच्छा मॉइस्चराइजर जो आपकी ओवर ड्राइनेस को हटाए और आपको बिल्कुल भी इरिटेशन न दे स्किन पर, सेंसिटिव स्किन है तो आप इसको ज़रूर ट्राई करो। सेटाफिल के सारे ही प्रोडक्ट्स बहुत ही अच्छे होते हैं। And with this I come to the end of my shopping haul. तो मेरा बॉक्स हो गया है खाली, सारी शॉपिंग मैंने आपको दिखा दी है। अब इनमें से कौन कौन से प्रोडक्ट्स का आप रिव्यू देखना चाहते हो, कौन से सिर्फ मेकअप में यूज करके देखना चाहते हो, लिखो और बताओ। I hope मेरे ये शॉपिंग हॉल वीडियोस भी आपके लिए यूजफुल रहते होंगे, ये सोचने में कि आप क्या चीज़ बाय करो, कौन सी कहाँ मिलती है, कितने की मिलती है। तो अगर आपको ये हेल्पफुल लगते हैं तो इसको एक थम्स अप दे दो, ठीक है। I love you so much. जल्दी ही मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखना एंड हैप्पी शॉपिंग। बाय।